साथियों नमस्कार, मैं Surya kulshreshtha, असिस्टेंट प्रोफेसर इतिहास, एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel Surya the history mirror में स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम देखने वाले हैं इस वीडियो में राजकीय इंटर कॉलेज यानी कि Gic में निकलने वाली प्रवक्ता पद की भर्ती का विज्ञापन, जो कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने जारी किया है और उसके अभी फॉर्म फिल होना भी शुरू हो गए हैं। तो कुछ छात्रों की फेसबुक पर मुझसे परीक्षाएँ थीं कि उनकी रिक्तियाँ, वेतनमान और अर्हता के संबंध में खासकर ये और पेपर पैटर्न को लेकर भी काफ़ी प्रश्न मुझसे पूछे गए थे। तो उन सभी प्रश्नों को सम्मिलित करते हुए मैंने एक समेकित इंटीग्रेटेड एक वीडियो बनाया हुआ है। तो जल्दी से देख लेते हैं इसमें हमें क्या-क्या अध्ययन करना है, क्या-क्या देखना है। सबसे पहले विज्ञापन देखेंगे, उसमें कुछ प्रमुख बातें जैसे कि रिक्तियाँ, वेतनमान, आयु सीमा, अर्हता या योग्यता, आरक्षण शुल्क। इसके बाद आवेदन के अंतर्गत किन चीज़ों का ध्यान रखना है वो, इसके बाद लिखित पाठ्यक्रम है, फिर तैयारी की रणनीति है, उस पर चर्चा करेंगे, लिखित परीक्षा का पैटर्न देखेंगे। और ये नीचे दिया हुआ है कि कुछ जो अर्हता या योग्यता जो विशिष्ट रूप से हैं उनको मैंने यहाँ लिख दिया है। तो अब ये हमें इस वीडियो में अध्ययन करना है। तो शुरुआत करते हैं विज्ञापन से। विज्ञापन साथियों उसका जारी हो चुका है, फॉर्म भरे जा रहे हैं। आप भी बिना समय गंवाए इसका फॉर्म भरिए और तैयारी कीजिए। और साथ ही कुछ जानकारियाँ जो सामान्य रूप से आपको पता होनी चाहिए उनकी जानकारी इस रूप में रखिए कि रिक्तियाँ सबसे पहले जो आप मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस वैकेंसी में चौदह सौ तिहत्तर रिक्तियाँ हैं और जिसमें मेल की जो रिक्तियाँ हैं यानी कि पुरुष वर्ग में रिक्तियाँ नौ सौ इक्यानवे हैं, जबकि फीमेल यानी कि बालिका वर्ग में, महिला वर्ग में चार सौ बयासी रिक्तियां हैं। और ये इधर साइड से फिर मैंने इतना इतिहास जो मेरा विषय है, चूँकि मैं इतिहास विषय से असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ तो थोड़ा सा लगाव इतिहास के छात्रों के साथ मेरा तुलनात्मक रूप से अधिक है। तो इतिहास की मैंने वैकेंसीज को इसमें डिनोट कर रखा है कि पुरुष वर्ग में इतिहास की बयालीस रिक्तियां हैं, जिसमें अनारक्षित वर्ग में सत्रह हैं, चार रिक्तियां ईडब्ल्यूएस के लिए हैं, ग्यारह ओबीसी के लिए, नौ एससी, एससी के लिए और एक एसटी के लिए है। इसी प्रकार महिला वर्ग में देखें तो पंद्रह रिक्तियां टोटल रिक्तियां हैं, जिसमें सात अनारक्षित वर्ग के लिए हैं, एक ईडब्ल्यूएस के लिए है, चार रिक्तियाँ ओबीसी के लिए हैं, तीन रिक्तियाँ एससी के लिए हैं और एसटी के लिए एक भी रिक्ति यानी कि कोई भी वैकेंसी नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं वेतनमान के बारे में। साथियों, यहाँ जो पे बैंड है, जिसे पे स्केल बोलते हैं, वह तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ का है और ग्रेड पे जो है वो अड़तालीस सौ रुपये है। यानी कि कुल मिलाकर ये ठीक वैकेंसी है। अच्छा खासा एक प्रतिष्ठित एक वैकेंसी में आप आवेदन करने जा रहे हैं, ये मान के चलें। और सातवें वेतन आयोग के बाद जो पे मैट्रिक्स बना है उसके अनुसार ये जो वेतनमान है वो लेवल एट का वेतनमान है, जहां आपका मूल वेतन सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये होगा। अब बात करते हैं आयु सीमा की। आयु सीमा 21 वर्ष से 40 वर्ष तक की आयु के सभी जो भारतीय नागरिक हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और जो छूट की बात है वो S C, S C, S T, O B C और जो स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित हैं और इन वर्ग के लिए ये पाँच वर्ष की छूट मिलेगी। और साथ ही छूट में जो बेसिक शिक्षा परिषद के सहायक अध्यापक हैं, प्रधानाध्यापक हैं, यानी कि संपूर्ण अध्यापक वर्ग, साथ ही शिक्षणेतर कर्मचारी और एडेड इंटर कॉलेज के जो शिक्षक और कर्मचारी, साथ ही राज्य सरकार के अधीन कर्मचारी, इन सभी को पाँच वर्ष की छूट मिली हुई है। अतः वे 45 वर्ष की आयु तक यह आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए 15 वर्ष की आयु छूट मिली हुई है, अर्थात वे 40 और 15, 55 वर्ष की आयु तक इस प्रकार की रिक्तियों में आवेदन कर सकते हैं, वह इसमें भी आवेदन कर सकते हैं। अब बात करते हैं अर्हता या योग्यता की। सबसे ज़्यादा प्रश्न मुझसे फेसबुक पर, मेरे फेसबुक पेज Surya kulshreshtha पर सबसे ज़्यादा प्रश्न मुझसे इसी संबंध में पूछे गए थे कि अर्हता आखिर क्या रखी गई है इसकी, क्योंकि सबसे कठिन, सबसे महत्वपूर्ण बिंदु यही होता है हर रिक्ति का। तो यहाँ पर एमए तो नहीं कहे हैं इसको, यानी कि पीजी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए कंप्लीट, यानी कि जब आप आवेदन कर रहे हैं, आवेदन की अंतिम तिथि से पहले तक आपको अपना पीजी कंप्लीट करना होगा, ये सुनिश्चित कर लें। अपीयरिंग वाले छात्र अप्लाई नहीं कर सकते। इसके बाद B.Ed इसमें अधिमानी अर्हता है, यानी कि B.Ed आप हो या ना हो इससे कोई विशेष फर्क नहीं है, आप आवेदन कर सकते हैं। लेकिन यदि आप B.Ed हैं तो आप उसको भी इसमें ऐड कर सकते हैं, आपको अधिमान दिया जाएगा। अर्थात मार्क्स अंक समान होने पर B.Ed वाले छात्र को वरीयता दी जाएगी उसकी तुलना में जो B.Ed नहीं है। तो अंततः निष्कर्ष के रूप में मेरा ये कहना है इस मामले में कि पीजी होना चाहिए, कंप्लीट होना चाहिए, B.Ed हो ना हो कोई फ़र्क नहीं, आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन B.Ed वाले को वरीयता दी जाएगी उस स्थिति में जब आपके मार्क्स किसी अन्य व्यक्ति के समान होंगे। अर्हताओं के लिए ये तो साधारण पीजी था ही, और अब बात करते हैं कुछ जो वेरिएशंस हैं योग्यताओं में, अर्हताओं में। वो कैसे? शिक्षा शास्त्र में जो व्यक्ति आवेदन करना चाहता है वो एमए हो शिक्षा शास्त्र या मनोविज्ञान में, ये चलेगा। साथ ही उसको एलटी डिप्लोमा हो या B.Ed, इन दोनों में से कोई एक हो। अतः कह सकते हैं कि एमए हो शिक्षा शास्त्र या मनोविज्ञान में, साथ ही एलटी या B.Ed में से वो कोई एक उपाधि रखने वाला हो। और यदि ऐसा कुछ नहीं है तो वह केवल एमएड ही हो तो भी वह आवेदन कर सकता है। अब दूसरी जो विशिष्टता है, जो विचलन दिया हुआ है जीव विज्ञान को लेकर है। ऐसे छात्र जो जीव विज्ञान में आवेदन करना चाहते हैं वे एमएससी हों और उनका कोई एक सब्जेक्ट जूलॉजी या बॉटनी होना चाहिए, अर्थात जंतु विज्ञान या वनस्पति विज्ञान हो। इसके बाद हिंदी को लेकर जो है हमेशा एक संस्कृत को ग्रेजुएशन में जोड़ दिया जाता है। यह समस्या इस विज्ञापन में यथावत बनी रही है। ये हिंदी वाले छात्रों के लिए थोड़ा से थोड़ा सा कष्ट की बात है कि उनको एमए हो हिंदी से और साथ ही उनके बीए में संस्कृत भी अनिवार्य रूप से हो, अन्यथा वे आवेदन नहीं कर सकते। तो ये था साथियों अर्हता या योग्यता को लेकर जो विशेष विज्ञापन में दिया हुआ था वो। अब बात करते हैं आरक्षण की। तो आरक्षण जो उक्तवत भी काफ़ी दिया हुआ है, तो आरक्षण कहीं मैं एक जगह नहीं लिख सकता इसको, ये तो आपको तरह तरह दिया ही हुआ है। जैसे यहाँ रिक्तियों के रूप में जैसे यहाँ आरक्षण मिला हुआ है, इसके बाद यहाँ आयु सीमा में भी आरक्षण है। यहाँ देखिए S C S T O B C को पाँच वर्ष की छूट है, साथ ही शिक्षकों को या शिक्षकेतर कर्मचारियों को छूट है, राज्य सरकार के कर्मचारियों को छूट है, तो ये आरक्षण मिला हुआ है। अब बात करते और शुल्क में आगे देखेंगे कि यहाँ छूट मिली हुई है, तो ये बाद में देखते हैं। अन्य राज्य को लेकर, यानी कि अन्य राज्य का कोई अभ्यर्थी यदि इन रिक्तियों में आवेदन करता है, इन वैकेंसीज में आवेदन करता है, तो वह जनरल की तरह, अनारक्षित की तरह ट्रीट किया जाएगा। उसको आरक्षण का कोई लाभ नहीं मिलेगा, चाहे वह आरक्षित श्रेणी से संबंध ही क्यों ना रखता हो। तो स्पष्ट हुआ, अन्य राज्य के छात्र अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं, निश्चित रूप से कर सकते हैं। मुझसे एक प्रश्न पूछा था फेसबुक पर एक छात्र ने, तो उसका ये जवाब है कि वह आवेदन कर सकता है छात्र, लेकिन यदि वह आरक्षित श्रेणी से है वहाँ पर अपने राज्य में, लेकिन उत्तर प्रदेश की इस वैकेंसी में वह अनारक्षित यानी कि जनरल की श्रेणी में ही ट्रीट किया जाएगा, उसे आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं शुल्क के बारे में। जनरल और ओबीसी यानी अनारक्षित और अन्य पिछड़ा वर्ग के छात्र सौ रुपये की फीस रखी गई है और पच्चीस रुपये उसके जो ऑनलाइन चार्जेस हैं प्रोसेसिंग का वो शुल्क है, एक सौ पच्चीस रुपये टोटल हो गया। भूतपूर्व सैनिक एससी और एसटी के लिए चालीस रुपये फीस है, जबकि पच्चीस रुपये का ऑनलाइन चार्ज है। और दिव्यांग के लिए फीस एक भी रुपये नहीं है, लेकिन ऑनलाइन चार्ज उनसे लिया जाएगा। जो शुल्क यहाँ पर आप शुरुआत में देंगे, जब आप मेंस देंगे तो वही शुल्क मेंस में जस्ट डबल हो जाएगा। मुझे वहाँ पर अभी समझाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, यानी कि जो आप सौ रुपये दे रहे हैं वहाँ इन्हीं श्रेणी के लिए दो सौ रुपये हो जाएंगे, यहाँ चालीस रुपये तो वहाँ अस्सी रुपये हो जाएंगे और यहाँ ज़ीरो है तो वहाँ ज़ीरो ही रहेगा। तो ये शुल्क दो जगह लगेगा, एक तो प्री से पहले और एक ये मेंस देने से पहले। अब बात करते हैं आवेदन की। आवेदन केवल एक ही मान्य है, यानी कि एक विषय, आप चाहें कितने भी विषयों से आवेदन कर दीजिए, क्योंकि पीजी तो हर कोई होता ही है, दो तीन विषयों से होता है, तो वह दो तीन विषयों से आवेदन कर सकता है, लेकिन आप केवल एक ही विषय से परीक्षा देने जाएंगे, ये तय कर लें। आप हर विषय से परीक्षा देने नहीं जाएंगे, केवल एक विषय से देने जाएंगे, और जिस विषय से देने जाएंगे वही आपका मान्य रहेगा और अन्य विषयों से आपके आवेदन स्वतः निरस्त हो जाएंगे। एक ही आवेदन यानी कि एक ही विषय से आवेदन आपका स्वीकार किया जाएगा, चाहे आप कितने भी विषयों से आवेदन कर दीजिए, भर दीजिए फॉर्म, वो आयोग उनका संज्ञान नहीं लेगा जिसका आप परीक्षा देने जाएंगे जिस विषय को लेके, बस वही है। और आप एक ही विषय की परीक्षा देने जा सकते हैं, इस बात को नोट कर लें, ज़्यादा चालाकी ना दिखाएं, ये आयोग है, बहुत जल्दी पकड़ लेता है। इसके बाद महिलाओं को लेके वो पुरुष वर्ग में भी अप्लाई कर सकती हैं, महिला वर्ग में भी अप्लाई कर सकती हैं, जबकि पुरुष केवल अपने पुरुष वर्ग के कॉलेज में ही अप्लाई कर सकते हैं, इस बात का विशेष ध्यान रखें। और महिलाओं का जितने भी प्रमाण पत्र जो उन्हें संलग्न करने होंगे वो उनके पिता पक्ष से निर्गत होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि अपने पति के यहाँ आकर उनके नाम के सर्टिफिकेट या उनकी जाति के आधार पर सर्टिफिकेट बनवा लिए, ऐसा नहीं चलेगा। महिला जो अभ्यर्थी हैं वो अपने पिता पक्ष का ही सर्टिफिकेट लगाएंगी। मेल आईडी यानी कि आपको फॉर्म भरते समय यानी कि प्री के समय प्री से पहले और मेंस देते समय, इन सब जगहों पर आपको मेल आईडी की आवश्यकता पड़ेगी। तो अभी इसे एक मेल आईडी बना लीजिए, इसको बार बार चेंज मत कीजिए, अन्यथा आपको आगे समस्या बहुत आने वाली है। फ़ोन नंबर आप अपना एक रखिए, क्योंकि ओटीपी ये सारी चीज़ें आपको फ़ोन नंबर के माध्यम से ही प्राप्त होंगी, ताकि आगे कोई व्यवधान ना हो, तो अपना फ़ोन नंबर भी अभी फ़िलहाल ना चेंज करें। एनओसी के बारे में, यानी कि जो व्यक्ति सरकारी सेवा में है उसको अपने सेवा योजक से, यानी कि अपनी अपॉइंटिंग अथॉरिटी से एनओसी यानी कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना होगा। अगर वो इस आवेदन करते समय ले लेता है तो ठीक है, अन्यथा यदि आपके सेवा योजक से अपॉइंटिंग अथॉरिटी से संबंध अच्छे हैं तो आप लिखित परीक्षा के समय भी ले सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं है। लेकिन फिर भी औपचारिक तो यही रहता है कि आप पहले ही एनओसी निकलवा लें, ताकि आगे आपको जो आपका अपॉइंटिंग अथॉरिटी है, सेवा योजक है, आपको ब्लैकमेल ना कर सके, परेशान ना कर सके। पॉलीगेमिस्ट की बात करें, यानी कि पॉली मीन्स काफ़ी ज़्यादा अधिक, गैमी मीन्स शादी, I S T यानी कि एक सफिक्स जिसका अर्थ होता है व्यक्तियों से, यानी कि वह व्यक्ति जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा शादी कर रखी है, यानी कि वे लोग, यानी कि वह व्यक्ति जिस जिसकी एक से अधिक पत्नी है या वह स्त्री जिसके एक से अधिक पति हैं, वे इस वैकेंसी में आवेदन नहीं कर सकते। तो ये पॉइंट तो वैसे भी ज़्यादातर भारत की जितनी भी रिक्तियां हैं, अधिकतर रिक्तियों में ये पॉइंट वैलिड रहता है, इसका ध्यान रखें। इसके बाद जब आप मेंस में आवेदन करेंगे उस समय आपको अपने डॉक्यूमेंट्स, जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं, उनकी स्वप्रमाणित छाया प्रति भेजनी होंगी। ये आप अनिवार्य रूप से भेजें, क्योंकि आपका फिर अभ्यर्थन इनकी अनुपस्थिति में निरस्त कर दिया जाएगा। तो ये चीज़ें आप लोग ध्यान में रखें। इसके बाद अब बात करते हैं पाठ्यक्रम के बारे में। तो पाठ्यक्रम इतिहास का, चूँकि हर विषय का पाठ्यक्रम तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन इतिहास का मैंने देखा है। इसमें जो है आप प्राचीन भारत से शुरू हो जाइए और 1964 तक, यानी कि आधुनिक भारत तक आपका इसमें पूरा दिया हुआ है, आपको पूरा पढ़ना होगा और विशेष इसमें कुछ परिवर्तन नहीं है। और चूँकि यहाँ मल्टीपल भी है होगा जो प्री का पेपर है और साथ ही मेंस लिखित होगा, तो आप कोई भी होशियारी दिखाने के प्रयास ना करें। आपकी अगर पकड़ सब्जेक्ट पे होगी तो आपका चयन निश्चित है, अन्यथा कोई ट्रिकबाजी नहीं चलेगी, किसी प्रकार का रट्टापन नहीं चलेगा, कॉन्सेप्चुअल चीज़ होनी चाहिए। क्योंकि आप देख सकते हैं कि ढाई सौ शब्द, डेढ़ सौ शब्द और पचास शब्द में आपको उत्तर लिखने होंगे। तो आप ध्यान रखें कि आप रटने का प्रयास ना करें अपने पाठ्यक्रम के अंतर्गत, क्योंकि इतिहास थोड़ा सा कठिन विषय है यदि आप रटना शुरू कर देते हैं। आगे बात करते हैं तैयारी रणनीति की। जैसे कि मैंने अपने असिस्टेंट प्रोफेसर वाली पिछली वीडियो में आपको बताया कि तैयारी रणनीति क्या हो। आप लास्ट ईयर के पेपर्स देख लीजिए, इसके ना हो तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर के देख लीजिए, लगभग समकक्ष परीक्षाएं रहेंगी प्री और उसकी असिस्टेंट प्रोफेसर की।
तो आप लास्ट ईयर के जो पेपर्स हैं उनका अध्ययन करिए, उनके आधार पर नोट्स बनाइए और एक अच्छी सी किताब को आधार बनाकर वो जितना भी लास्ट ईयर के पेपर्स में आए हुए प्रश्न हैं उनको बुक के साथ रखकर पढ़िए। तो इससे क्या होगा, एक तो आप लास्ट ईयर का जो पेपर्स हैं वो आपको याद हो जाएंगे जो प्रश्न आए हैं उनमें, साथ ही वो बुक भी आपको अच्छे से याद हो जाएगी जो आप बेस बना रहे हैं जिससे। और उसका एक शॉर्ट नोट बना लीजिए ताकि 10-20 पेज का, ताकि जब आप एग्जाम देने जाएं तो आपको पूरा नोट्स ना खंगालना पड़े। अब बात करते हैं लिखित परीक्षा की। परीक्षा के बारे में भी इसका बताया जा रहा है, काफ़ी जल्द परीक्षा होगी चूँकि डेट इसकी जारी होने को है। तो ये लिखित परीक्षा काफ़ी जल्द होनी है, लेकिन विज्ञापन में ऐसे डेट जैसी कोई चीज़ नहीं दी हुई है, लेकिन फिर भी आप अपने पास दो से ढाई महीने अवश्य मान के चलें। तो लिखित परीक्षा कैसी होगी इसका पैटर्न देखते हैं। इसमें प्री होगा यानी कि प्रारंभिक परीक्षा होगी, मेंस होगा यानी कि मुख्य परीक्षा होगी, और इंटरव्यू इसमें नहीं है यानी कि इसमें साक्षात्कार नहीं है। अतः आप सब्जेक्टिव एटीट्यूड से यहाँ बच जाएंगे। जो सब्जेक्टिवली छात्र प्रभावित होते थे वो अब यहाँ नहीं होंगे कि इंटरव्यूअर्स उनके साथ कहते हैं कि अन्याय करते हैं, कुछ एक सब्जेक्टिव एटीट्यूड से उनका इंटरव्यू लेते हैं, वैसे देखते समझते हैं। तो ऐसा यहाँ कुछ भी नहीं होने वाला है, इंटरव्यू इस वैकेंसी में नहीं है। तो प्री और मेंस रह जाता है, इसका अध्ययन करते हैं क्या पैटर्न है। प्री में 120 प्रश्न होंगे, क्वेश्चन लिखा हुआ है। प्री में 120 प्रश्न होंगे जो 300 मार्क्स के होंगे और ये दो घंटे के यानी कि टू आवर्स के होंगे, यानी कि दो घंटे में 120 प्रश्न और 300 अंक के वो होंगे। और इनमें 80 प्रश्न आपके सब्जेक्ट से होंगे जिस सब्जेक्ट से आपने आवेदन किया है। ये मल्टीपल चॉइस के रूप में होंगे यानी कि बहुविकल्पीय पेपर होगा। और 40 प्रश्न आपके जीएस के होंगे। जीएस का पाठ्यक्रम, ये सारी चीज़ें मैं अपने फेसबुक पेज पर अपलोड कर दूंगा, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो 120 प्रश्न 80 और 40 के रूप में, 80 सब्जेक्ट से और 40 जीएस से। और सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग होगी, एक तिहाई की नेगेटिव मार्किंग यानी वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग है। यदि आप एक प्रश्न गलत करते हैं तो आपके एक तिहाई अंक काट लिया जाएगा, यानी एक प्रश्न का एक तिहाई अंक काट लिया जाएगा जो आपका सही प्रश्न होगा। तो ये नेगेटिव मार्किंग है यहाँ। इसके बाद अब बात करें कि जब मेंस आप देने जाएंगे तो आपको शुल्क फॉर्म जब मेंस के भरते समय आपको फॉर्म एक बार फिर से फिल करने होंगे, आवेदन करने होंगे, और वहाँ पर जो है दो सौ रुपये और अस्सी रुपये के हिसाब से फीस है। मतलब जनरल ओबीसी दो सौ रुपये फीस देंगे फिर से, और भूतपूर्व सैनिक एससी और एसटी अस्सी रुपये देंगे, और दिव्यांगजन कोई फीस नहीं देंगे, लेकिन प्रोसेसिंग शुल्क सभी देंगे।
अब बात करते हैं मेंस के बारे में, यानी कि मेंस का स्वरूप कैसा होगा। चयन इसी के आधार पर होगा, प्री के अंक मेंस में नहीं जुड़ेंगे। प्री में केवल आपको पास होना है और मेंस देने के लिए योग्य होना है, अर्हताकारी होना है केवल। तो आपको मेंस ही चयन दिलाएगा और मेंस लिखित होगा, यानी कि परंपरागत होगा, ट्रेडिशनल होगा, लिखने वाला होगा, आपको लिखना होगा। यहाँ 400 अंक का मेंस होगा, जिसमें पहला पेपर हिंदी और निबंध का होगा, जो 100 मार्क्स का होगा, दो घंटे का होगा, जिसमें 50 अंक की हिंदी होगी, यानी कि हिंदी व्याकरण, और 50 अंकों का निबंध होगा। तो ये 100 अंकों का हो गया और दो घंटे में आपको ये लिखना होगा। ये पूरा पेपर, पूरा मेंस ये लिखित है, ये नोट कर लें। बहुत से छात्रों को नहीं पता है, कुछ छात्रों के प्रश्न भी यही थे कि मेंस का स्वरूप क्या होगा, वो इस चीज़ को ध्यान से समझें कि हिंदी और निबंध आपको यहाँ हिंदी व्याकरण और निबंध आपको लिखना होगा, सौ अंकों का होगा, दो घंटे का। दूसरा पेपर आपका उसी दिन होगा जो जिसमें 20 प्रश्न होंगे, 300 अंकों का होगा, यानी कि 300 मार्क्स, और तीन घंटे 3H यानी कि तीन घंटे का होगा। और 20 प्रश्न किस रूप में होंगे, तीन श्रेणियों में बटे हुए होंगे, यानी कि पांच प्रश्न आपको 25 अंकों के होंगे, पांच प्रश्न होंगे और वो उसमें से प्रत्येक 25 अंक का होगा, यानी कि 25 पंजे 125, यानी कि आपको 125 अंक एक ये हो गए इन्हीं के मिला के, यानी कि पांच प्रश्न आपके होंगे 250 शब्दों वाले, यानी कि इनका उत्तर आपको 250 शब्दों में लिखना होगा, 250 वर्ड्स में लिखना होगा, और प्रत्येक प्रश्न 25 अंकों का होगा। तो इस तरह से ये आपका जो दीर्घ उत्तरीय अंक बनाएंगे 125 अंक बनाएंगे। इसके बाद मध्यम उत्तरीय है, यानी कि पांच प्रश्न होंगे जो आपको, जिनके जवाब आपको 150 शब्दों में देने होंगे, और इनमें से प्रत्येक प्रश्न 15 अंकों का होगा, यानी कि 15 पंजे 75। और लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे 10, इसमें से आ, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर आपको 50 शब्दों में देना होगा, 50 वर्ड यानी कि 50 वर्ड्स में, और इसमें से प्रत्येक प्रश्न 10 अंक का होगा, यानी कि 10 का 10 में गुणा करें तो 100।
तो ये टोटल बैठता है सौ, दो सौ और तीन सौ। तो वही तीन सौ अंक का आपका ये पूरा विषय का पेपर है। तो इन्हें फिर से बता दूं कि प्रश्न यहाँ तीन श्रेणियों में होंगे, यानी कि दीर्घ उत्तरीय, मध्यम उत्तरीय और लघु उत्तरीय। ये पाँच होंगे, ये पाँच होंगे और ये दस होंगे। और इनका उत्तर आपको ढाई सौ शब्दों में देना है, इनका डेढ़ सौ में और इनका पचास शब्दों में उत्तर आपको देना है। ये आपके विषय से ही प्रश्न इसमें आएंगे, आपको लिखने होंगे, ये आप नोट कर लें। ठीक, तो साथियों, और इंटरव्यू को लेकर यहाँ कुछ है ही नहीं, तो ये क्रॉस है। तो साथियों, ये रहा प्रवक्ता राजकीय इंटर कॉलेज का जो विज्ञापन आया उसके संबंध में जानकारी। ये आपको जानकारी कैसी लगी? यदि आपको इससे कुछ लाभ होता है तो अवश्य कमेंट बॉक्स में बताएं। जो भी प्रतिक्रिया हो कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। मेरे फेसबुक पेज से जुड़ें, वहाँ भी मैं जानकारी साझा करता रहता हूँ। इसे नोट कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें। बहुत बहुत धन्यवाद।